हेलो नमस्कार। munger university द्वारा यूजी और पीजी दोनों के लिए फिर से एक बार Exam Routine को बदलाव कर दिया गया। इनका जो भी एग्ज़ाम डेट है वो बदल दिया गया है। जो भी यूजी Part-3 के 19 से 22 वाले स्टूडेंट हैं और वहीं पीजी वाले जो भी 19 से 21 वाले स्टूडेंट हैं, इन दोनों का जो भी एग्जामिनेशन डेट है उसमें बदला दिया गया, यानी कि बदल दिया गया परीक्षा तिथि को। आइए जानते हैं आप सभी का किस दिन कौन से विषय का सब्जेक्ट का परीक्षा होगा और कौन कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसका बदला गया है। आप सभी से निवेदन करना चाहूँगा कि इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा तो आप सभी को समझ में आएगा कौन से विषय का यहाँ पे चेंज किया गया और किस दिन आप सभी को एग्ज़ाम होगा। आप सभी लोग नहीं देखते हैं तो आप सभी लोग इसमें एग्ज़ाम भी छूट सकता है, क्योंकि जो भी यूनिवर्सिटी है इसमें बहुत तरीके से यहाँ पे बदलाव किया जा रहा है, जिसको कि आप सभी को समझना बेहद ही ज़रूरी है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को कंप्लीट वॉच ज़रूर कीजिएगा, जैसे कि अगले बार भी यहाँ पे चेंज किया गया था Exam Routine को और फिर यहाँ पे दोबारा चेंज कर दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं, या जो भी Routine यहाँ पे नोटिस है ये munger university द्वारा ऑफिशियल नोटिस जारी करके बताया गया है। नोटिस जो भी जारी करने का डेट है वो यहाँ पे देख सकते हैं 25/12/2022 को यह नोटिस जारी कर दिया गया है। डिपार्टमेंट ऑफ एग्जामिनेशन के द्वारा यहाँ पे जारी की गई है, जो कि यह नोटिस पूरा तरह से यहाँ पे सही है, किसी भी प्रकार का यहाँ पे फेक नोटिस नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं नोटिस में जो भी बताया गया है साफ साफ PG Sem.3, यहाँ पे देख सकते हैं PG Sem.3 19 से 21 की परीक्षा 2021 और बैचलर Part-3 सत्र 19 से 22 परीक्षा 2022 की दिनांक 27/12/2022 को होने वाली परीक्षा नगर निगम चुनाव के प्रशासनिक दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए अब क्रमशः 4/1/2023 को और 9/1/2023 को अपने पूर्व निर्धारित समय पर आयोजित की जाएगी, माननीय कुलपति महोदय के आदेशानुसार। यानी कि यहाँ पे जो भी बदलाव किया गया है आप सभी लोग ध्यानपूर्वक यहाँ पे समझिएगा। जो भी पीजी सेमेस्टर वाले हैं 19 से 21 वाले, अब उनका जो भी एग्ज़ाम होगा जो कि 27/12/2022 को होने वाला था, यानी कि 27/12/2022 को जो भी परीक्षा होने वाली थी यूजी और पीजी Part-3 वालों के लिए 19 से 22 का, और जो भी 19 से 21 है पीजी वाले उनका यहाँ पे एग्ज़ाम होने वाला था जो भी 27 को, अब उनका यहाँ पे पीजी वाले का जो भी एग्ज़ाम होगा वो यहाँ पे 4/1/2023 को ली जाएगी। और यूजी Part-3, Part-3 का जो भी 19 से 22 वाले हैं उनका जो भी एग्ज़ाम अब लिया जाएगा वो 9/1/2023 को लिया जाएगा। यानी कि 27 तारीख का जो भी Part-3 का एग्ज़ाम होने वाला था उनको सिर्फ यहाँ पे लेकर के उन 9/1/2023 को जारी किया गया है। यानी कि 27 तारीख वाली जो भी एग्ज़ाम है वो अब यहाँ पे 9 जनवरी 2023 को ली जाएगी। और अगले बार भी यहाँ पे चेंज किया गया है, जिसमें कि 28 तारीख को परीक्षा होने वाला वो यहाँ पे 7 तारीख को यहाँ पे जारी किया गया है। तो यहाँ पे 2 दिन का यहाँ पे, यहाँ पे जो भी चेंज है वह चेंज किया गया है, 27 और 28 ये दोनों का यहाँ पे डेट चेंज किया गया है। और 26 का यानी कि कल आप सभी का एग्ज़ाम होगा जो कि जीएस पेपर का होगा। तो आप सभी लोग एग्ज़ाम देने जरूर जाइएगा अपने समय पर। और जो भी Exam Program है वहाँ पे किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं किया गया है। आप सभी लोग का जो भी निर्धारित समय है उसी समय पर आप सभी का जो भी टोटल परीक्षा है वो यहाँ पे ली जाएगी। सिर्फ यहाँ पे 27 और 28 का चेंज किया गया है, जो कि यहाँ पे 27 वाला जो एग्ज़ाम होगा वो 9/1/2023 को लिया जाएगा।
और पीजी वालों का जो भी आई होप कि मैंने जो भी आप सभी को जानकारी समझाने का कोशिश किया आप सभी लोग समझ गए होंगे। वीडियो समझ में आई होगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि बहुत सारे स्टूडेंट को मालूम नहीं है जिसको कि पता लग सके, वो समय पर अपना एग्ज़ाम दे सके और किसी का भी जो एग्ज़ाम है वो यहाँ पर छूटना नहीं पाए। तो आप सभी लोग छब्बीस से एग्ज़ाम ज़रूर देने जाएँ आप सभी का अपने निर्धारित समय पर। और यदि आप लोग का किसी भी प्रकार का मिस्टेक है यानी कि समझ में नहीं आ रहा है तो आप सभी लोग नीचे कमेंट्स करके हमसे पूछ सकते हैं, मैं आप सभी को हंड्रेड परसेंट तुरंत रिप्लाई देने का कोशिश करूंगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।